Hello everyone, this is Soma here and welcome to Build Career channel. तो आज हम foreign exchange regulation act यानी कि FERA को कवर करेंगे। इसके हर पॉइंट को हम यहाँ पे कवर करेंगे। तो ये FEMA की इंट्रोडक्टरी क्लास है, क्योंकि FEMA को जानने से पहले आपको FERA को जानना ज़रूरी है, तभी आपको क्लियर होगा पॉइंट सारे FEMA रिलेटेड। ओके, FEMA यानी कि foreign exchange management act. तो आप में से ही मेरे एक फ्रेंड ने मुझे ये डिस्कस करने को कहा था FERA को, इसलिए आज मैं ये क्लास लाई हूँ। तो अगर आपको भी कोई टॉपिक की नीड है तो ज़रूर मुझे कमेंट करना, मैं यहाँ पे डिस्कस करूँगी आपके साथ। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करना, तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगी। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना, कोई सजेशन हो या फिर मेरे लिए कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर सकते हो। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। FERA यानी कि foreign exchange regulation act. तो आज मैं FERA को करवाऊंगी, नेक्स्ट क्लास में मैं FEMA लाऊंगी और साथ में FERA और FEMA के बीच के डिफरेंस को भी मैं आपके सामने डिस्कस करूंगी। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Foreign exchange regulation act, कब ये एक्ट पास किया गया था पार्लियामेंट में? तो ये एक्ट पास करवाया गया था कब? 1973 में। ओके, और ये इन्फोर्समेंट में कब आई थी एक्ट? तो ये आई थी फर्स्ट जैन 1974 को। क्या रीज़न था इस एक्ट को लाने का, क्यों इसे लाया गया था? तो जिस टाइम पे ये एक्ट आई थी उस टाइम पे इंडिया में क्या था, फॉरेन रिजर्व बहुत ही उसकी कमी बनी हुई थी। ओके, उस टाइम पे इंडिया में शॉर्टेज थी foreign currency की। तो उसी बात को ध्यान में रखकर FERA को लाया गया, जिससे कि क्या हो सके, FERA यानी कि आपको नाम से ही पता चल रहा है foreign exchange regulation act, मतलब foreign exchange को रेगुलेशन, रेगुलेट करना, ओके, कंट्रोल करना, जिससे कि रीज़न क्या है, रेगुलेट करना फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन को जो कि foreign exchange और सिक्योरिटीज से रिलेटेड है। ओके, मतलब foreign exchange की हमें प्रॉपर यूटिलाइजेशन करनी थी और क्या था, और फॉरेन उस ट्रांजैक्शन को, फॉरेन ट्रांजैक्शन को रेगुलेट किया जाता था FEMA, FERA में, जिससे कि जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट है करेंसीज की, foreign currencies की अफेक्ट डालती थी, उस ट्रांजैक्शन को फे, FERA कवर अप करती थी। ओके, तो इसमें कितने सेक्शन है? 81 सेक्शंस। ओके, चलिए अब हम देखेंगे ऑब्जेक्टिव क्या है FERA के ऑब्जेक्टिव। उससे पहले FERA के बारे में कुछ पॉइंट्स जान लीजिए कि FERA जो थी वो किस टाइम पे इंडिया में आई थी, जब कंट्री की foreign exchange की रिजर्व की कमी थी उस टाइम पे। ओके, ओके, शॉर्टेज थी।
FERA को कब लाया गया था? जब इंडिया में foreign currency की शॉर्टेज थी। क्या थी? foreign currency की शॉर्टेज थी। ओके, foreign exchange शॉर्टेज या लो जो भी कहिए, foreign exchange शॉर्ट थी इंडिया में, ठीक है। तो उस टाइम पे इसीलिए लाया गया था क्योंकि foreign exchange की शॉर्टेज चल रही थी इंडिया में, तो गवर्नमेंट को लगा कि ऐसी एक एक्ट लानी चाहिए जिससे कि उस टाइम पे foreign exchange रिजर्व को बचाया जा सके, ओके, और इसकी वेस्टेज ना हो, प्रॉपर यूटिलाइजेशन की जा सके, इसीलिए फॉरेन पेमेंट को रेगुलेट करने की नीड है और इसीलिए FERA को लाया गया था। ओके, तो पर्पस क्या था कि FERA का कि प्रॉपर रेगुलेशन की जाए उस पेमेंट पे जो कि डायरेक्टली और इनडायरेक्टली अफेक्ट डालते थे foreign currency पर या फिर ट्रांजेक्शन्स पर, इंपोर्ट एक्सपोर्ट ट्रांजेक्शन्स पर करेंसीज की उस पर अफेक्ट डालते थे, उन पेमेंट को, उन पेमेंट ट्रांजेक्शन को रेगुलेट किया जाए और साथ ही foreign currency को प्रिजर्व किया जाए और इसकी foreign currency की प्रॉपर यूटिलाइजेशन की जाए। ओके, तो ये था ऑब्जेक्टिव किसका? FERA का। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसे कब लाया गया था? जब इंडिया में foreign exchange रिजर्व की शॉर्टेज थी। ओके, तो FERA को लाने के टाइम पे ये प्री अज्यूम किया गया था कि जो foreign exchange अर्न करते हैं इंडियन रेसिडेंट, वो किससे बिलोंग करता है? वो बिलोंग करता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से। मतलब foreign exchange जो है इंडियन रेसिडेंट लाते हैं तो सबसे पहले वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से बिलोंग करता है और इसीलिए इसको कलेक्ट और सरेंडर किसके थ्रू करना चाहिए? RBI को करना चाहिए। ओके, तो FERA जो है वो हर ऐसे ट्रांजैक्शन को प्रोहिबिटेड करती थी जिनको कि RBI परमिट नहीं देती थी। ओके, तो FERA किसके अकॉर्डिंग वर्क करती थी? RBI के अकॉर्डिंग वर्क करती थी। अगर RBI कोई ट्रांजैक्शन को मना कर रही है करने को तो FERA भी उसे प्रोहिबिटेड करता था। ओके, FERA भी उसे बैन करता था। कोई ट्रांजैक्शन को अगर मना कर रही है तो FERA भी उसे बैन करेगा। ओके, क्योंकि ये रेगुलेशन एक्ट है, foreign exchange regulation act. Okay, तो इसको हम किस नाम से जानते हैं? Also known as foreign exchange regulation act 1973। Okay, date के साथ मेंशन किया गया है, 1973 का एक्ट है। ओके, तो इसको लाया लेकिन कब गया था? इन्फोर्समेंट में याद रखना कि कब लाया गया है, फर्स्ट जन 1974 को। तो इसको ऑल ओवर इंडिया में अप्लाई किया गया था और इसको हर सिटीज़न पर अप्लाई किया गया था, वेदर वो इंडिया में हो चाहे वो इंडिया से बाहर हो। ओके, तो ये तो था कुछ बेसिक बातें, ये हाइलाइट्स थी। और इसके गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग क्या था कि जो फॉरेन कंपनीज़ की ब्रांचेस हैं जो कि इंडिया में ऑपरेट करती है, उन्हें अपने आप को किसमें कवर करना पड़ेगा, कन्वर्ट करना पड़ेगा, इंडियन कंपनी में ट्रांसफ़र करना पड़ेगा, और जिसमें कि 60% लोकल इक्विटी स्टेक होंगे। ओके, क्या समझ में आया कि मैं दोबारा बता रही हूँ कि अगर कोई फॉरेन कंपनी इंडिया में है, उसकी ब्रांचेस तो क्या होंगी, अगर वो सारी बिजनेस अपनी इंडिया में ऑपरेट कर रही है तो उसे कन्वर्ट करनी पड़ेगी अपने आप को इंडियन कंपनी में। इसके लिए 60% जो है लोकल इंडियन इक्विटी स्टेक होने पड़ेंगे, और साथ ही साथ जो फॉरेन सब्सिडरीज हैं वो अपने आप को 40% से लेस रखेंगे, 40% उसमें इक्विटी होगी, मतलब 60% इंडियन इक्विटी स्टेक होंगे और 40% दूसरे फॉरेनर्स स्टेक होंगे। तो इससे क्या होगा, वो इंडियन कंपनी बन जाएगी। ओके, तो ये उस टाइम की मेजर रूल्स थी। ओके, तो ये सारी इंपॉर्टेंट बातें हैं। और क्या है, 4 नंबर पॉइंट देखिए कि all applied all also applied all branches which were outside India and their corporate bodies incorporated और रजिस्टर्ड इन इंडिया। मतलब जो कॉर्पोरेट बॉडीज, जो कंपनीज जो कि इंडिया में इनकॉर्पोरेट की गई हैं या फिर रजिस्टर्ड है, उनकी अगर ब्रांचेस आउटसाइड इंडिया है तो, तो भी FERA एप्लीकेबल होगी, उन पर भी FERA एप्लीकेबल होगी। मतलब अगर रजिस्टर्ड कंपनी है इंडिया में कोई या इनकॉर्पोरेशन हुई है किसी कंपनी की इंडिया में बट उसकी ब्रांचेस आउटसाइड इंडिया है तो भी उस पर FERA एप्लीकेबल होगी। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। तो अब हम देखेंगे कि कौन-कौन से पर्सन्स जो हैं इंडिया FERA से रिलेटेड हैं। ओके, तो चलिए देखते हैं कि कौन-कौन से पर्सन्स हैं जो कि इंडिया FERA से रिलेटेड हैं। ओके, तो FERA से रिलेटेड कौन-कौन है? ऑफिसर्स ऑफ इन्फोर्समेंट। चलिए इन्फॉर्मेंट डायरेक्टरेट या फिर director of enforcement, director of director of enforcement, okay, of enforcement, okay. ये पर्सन, ये सारे जो पर्सन्स हैं वो किससे रिलेटेड है? FERA के रूल्स से रिलेटेड है, एक्ट से रिलेटेड है। और कौन है? एडिशनल डायरेक्टर ऑफ इन्फोर्समेंट, साथ में डिप्टी डायरेक्टर ऑफ इन्फोर्समेंट। तो सबसे पहले कौन आते हैं? डायरेक्टर आते हैं, उसके बाद एडिशनल डायरेक्टर आते हैं, उसके बाद डिप्टी डायरेक्टर आते हैं, उसके बाद असिस्टेंट डायरेक्टर आते हैं, साथ में Officers of officers of enforcement अगर एक्ट की नीड हुई, पर्पस हुई, तो उन्हें भी अपॉइंट किया जा सकता है। ओके, तो ये सारे जो पर्सन है ये रिलेटेड हैं FERA से। ओके, और इसकी जो, इनकी जो अपॉइंटमेंट होती है इन्फोर्समेंट ऑफिसर्स की, तो ये कौन डिसाइड करता है? ये central government डिसाइड करती है और इस, इनके पावर्स भी जो है वो central government के थ्रू ही प्रोवाइड किए जाते हैं। Central government इन पर्सन्स को अपॉइंट करती है अगर उन्हें सही लगता है कि ये ऑफिसर्स ऑफ इन्फोर्समेंट होने के लायक है, अगर वो फिट बैठते हैं तो वो उन्हें कंसिडर करते हैं। ओके, साथ ही साथ लिमिटेशन जो है और कंडीशन है वो भी ऑफिसर्स ऑफ इन्फोर्समेंट पे गवर्नमेंट ही अप्लाई करती है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अप्लाई करती है, central government. और पावर्स जितने भी हैं और जितने भी ड्यूटीज़ हैं ये सारे एक्ट उन्हें प्रोवाइड करते हैं। ओके, तो ये तो हो गई पर्सन्स जो कि रिलेटेड है FERA से। ओके, तो अथॉरिटीज़ क्या है RBI की अकॉर्डिंग टू FERA? तो मैंने जैसे आपको बताया कि FERA क्या है, FERA में, FERA को इंडिया में कब लाया गया था? जब इंडिया में foreign currency रिजर्व की कमी थी और इसी कारण से foreign exchange और foreign currency की प्रॉपर यूटिलाइजेशन के लिए ये स्ट्रिक्ट रूल रेगुलेशन लॉज लाए गए थे। और इसीलिए FERA के लिए सबसे पहले क्या अजम्पशन बनाई गई थी कि जो इंडियन रेसिडेंट हैं जो कि foreign exchange अर्न कर रहे हैं वो सबसे पहले किनसे बिलोंग करते हैं? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से ये करेंसीज जो foreign exchange है ये बिलोंग करती है। और इसीलिए RBI यानी कि रिजर्व बैंक का ही राइट है, फर्स्ट राइट। और यही रीज़न है कि RBI के परमिशन के बाहर FERA कोई भी वर्क नहीं करेगी, ऐसा कोई भी वर्क नहीं करेगी जो RBI परमिटेड नहीं हो। ओके, तो अथॉरिटीज़ क्या-क्या है RBI में, चलिए अब हम देखते हैं अकॉर्डिंग टू FEMA, FERA. ओके, तो क्या-क्या अथॉरिटीज़ हैं चलिए देखते हैं। RBI क्या करेगी, कोई भी पर्सन को अथॉरिटी प्रोवाइड कर सकती है या फिर कंपनी को अथॉरिटी प्रोवाइड कर सकती है जिस जो कि foreign exchange में डील करेगी और साथ ही साथ फॉरेन ट्रांजैक्शन में करेंसीज में डील करने की ऑथराइजेशन भी कौन देता है, RBI प्रोवाइड करती है। ओके, और ये रिव्यू भी कौन करता है, RBI करती है। RBI के पास पावर होता है कि वो ऑथराइजेशन को रिवोक कर सके अगर नॉन कंप्लायंस की सिचुएशन हो, ऐसी कोई सिचुएशन आ जाए, नॉन कंप्लायंस सिचुएशन आ जाए तो ये रिवोक भी कर सकती है। RBI के पास क्या अथॉरिटीज़ है कि वो जो एक करेंसी से दूसरे, मतलब एक नेशन की करेंसी से दूसरे नेशन की करेंसी को किसमें कन्वर्ट किया जाएगा, किस अमाउंट पे, किस रेट पे कन्वर्ट किया जाएगा, ये डिटरमाइन कौन करती है? RBI करती थी, अभी नहीं करती है, RBI करती थी, FERA में करती थी। और जो भी पर्पस होगा foreign exchange के लिए वो सिर्फ RBI ही डिसाइड करेगी, RBI ही देखेगी, हर चीज़ की रिव्यू करेगी। ओके, तो बहुत ही स्ट्रिक्ट एक्ट था ये, क्योंकि सारी जो भी रूल रेगुलेशन थे वो RBI के अकॉर्डिंग ही होंगे। ओके, तो कौन-कौन से रूल्स और रेस्ट्रिक्शंस हैं जो कि RBI लागू करती थी, चलिए देखते हैं। रेस्ट्रिक्शन क्या थे? इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पे, सर्टेन करेंसीज पे, कुछ करेंसीज पे की करेंसी की इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पे रेस्ट्रिक्शन लगाए गए थे। और कौन-कौन से रेस्ट्रिक्शंस थे? जो इलीगल पेमेंट्स थे उन पर भी रेस्ट्रिक्शन लगाए गए थे। साथ ही foreign exchange की डीलिंग पर भी रेस्ट्रिक्शन लगाए गए थे। मतलब रेस्ट्रिक्शन बहुत सारी है, बैंड बहुत सारे लगवाए गए हैं। पेमेंट फॉर उन एक्सपोर्ट गुड्स की एक्सपोर्ट की पेमेंट भी RBI के अकॉर्डिंग ही की जाएगी। RBI ही रेस्ट्रिक्ट करेगी इशू ऑफ बेयरर सिक्योरिटीज़ पे। ओके, और कौन-कौन से रेस्ट्रिक्शन है? रेस्ट्रिक्शन लगाए गए थे दूसरे कंट्रीज़ की सेटलमेंट पे। और इंडिया के बाहर अगर कोई आपकी इमूवेबल प्रॉपर्टी है, जैसे कि रियल स्टेट हो गए, इमूवेबल प्रॉपर्टी अगर आउटसाइड इंडिया है तो ये भी, उस पर भी रेस्ट्रिक्शन लगाई जाएंगी और उस पर आप होल्ड नहीं कर सकते, आउटसाइड इंडिया होल्ड नहीं कर सकते इमूवेबल प्रॉपर्टी। और कौन-कौन सी रेस्ट्रिक्शन है? रेस्ट्रिक्शन जो कि अपॉइंटमेंट पर रेस्ट्रिक्शंस है, जो कि एजेंट की तरह वर्क करते हैं पर्सन्स या फिर कंपनीज कोई अगर एजेंट की तरह वर्क करती हैं foreign exchange की, तो इसकी अपॉइंटमेंट पर भी रेस्ट्रिक्शंस लगाई गई हैं। और बहुत सारी रेस्ट्रिक्शन है, जैसे कि इंडिया में अगर कोई बिजनेस कर रहे हैं तो कि उनकी जो इस्टेब्लिशमेंट प्लेस है उसे कहाँ इस्टेब्लिश किया जाएगा उस बिजनेस को, उस पर भी रेस्ट्रिक्शन लगाई गई हैं। ओके, और क्या-क्या रेस्ट्रिक्शंस हैं? रिजर्व बैंक से परमिशन लेनी पड़ेगी अगर कोई प्रैक्टिस, प्रैक्टिसिंग कोई प्रोफेशंस कर रहे हो तो उन्हें RBI से परमिशन लेनी पड़ेगी। अगर इन इंडिया में अगर कोई और नेशन, मतलब दूसरे फॉरेन स्टेट के नेशन से अगर कुछ हो रहा हो तो कोई प्रैक्टिस प्रोफेशन कोई प्रैक्टिस कर किया जा रहा हो तो रिजर्व बैंक ही परमिशन प्रोवाइड करेगी। और कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी अगर इंडिया में एक्वायर किया जाए या फिर होल्ड किया जाए तो इस पर भी रेस्ट्रिक्शन RBI ही लगाती थी। और RBI के पास पावर था कि वो चाहे तो कोई भी पर्सन को डॉक्यूमेंट, पर्सन या फिर डॉक्यूमेंट को अगर इंडियन करेंसीज हो गई जैसे कि foreign exchange या फिर उनकी बुक्स ऑफ अकाउंट्स हो गई, उनको देखने के लिए अपने आ, अपने रेस्ट्रिक्शन मतलब अपने इंफॉर्मेशन लेने के लिए ओके सुपरवाइज करने के लिए उसका रिव्यू करने के लिए RBI कॉल कर सकती है उन्हें बुला सकती है ओके उनकी कोई भी जैसे कि बुक ऑफ अकाउंट्स हो गए या फिर कोई इंफॉर्मेशन डॉक्यूमेंट कोई भी रिलेटेड अगर डॉक्यूमेंट है तो RBI के पास ये पावर था कि वो कॉल कर सकती है ऐसे पर्सन को ओके और क्या था? अगर कुछ ऐसा सस्पेक्ट कुछ नज़र आया, कुछ पर्सन कोई सस्पेक्टेड नज़र आए तो वो डॉक्यूमेंट को सीज भी कर सकती है ओके तो ये रूल और रेस्ट्रिक्शन से जो कि RBI लगाती थी FERA में ओके तो इश्यूज क्या क्या थे FERA में? क्या क्या प्रॉब्लम्स आई थी? तो पर्सन जो कि FERA लॉ को वायलेट करते थे, नहीं मानते थे, उनको क्रिमिनल ऑफेंडर्स माना जाता था ओके बहुत ही रेस्ट्रिक्टेड लॉ था। एक्सटेंसिव पावर किसके हाथ में था? इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के हाथ में था ओके वो चाहे तो कोई पर्सन को अरेस्ट कर सकते हैं और सीज कर सकते हैं ऐसे डॉक्यूमेंट पे अगर वो RBI के अकॉर्डिंग वर्क नहीं कर रहे हो तो। और क्या था? सारे चीज़ों को कंट्रोल किया जाता था। अगर कोई भी foreign currency रिलेटेड वर्क होते थे तो सारे जो भी वर्किंग थी वो RBI के कंट्रोल में रहती थी। और ये देखा जाता था कि ऐसे कम से कम ट्रांजेक्शन हो जो कि foreign currency और foreign exchange से रिलेटेड हो। बट क्या हुआ? इसे हटाया क्यों गया था? क्योंकि लिबराइजेशन इंडिया में आ चुकी थी। 1991 में आपको पता ही होगा कि लिबराइजेशन, ग्लोबलाइजेशन और क्या था? प्राइवेटाइजेशन इंडिया में आ चुकी थी। तो जो उस टाइम की 1991 की जो टाइम था, उस टाइम पे इंडिया को ग्रो करना था अपने बिजनेस को, तो उसी इसके लिए रेस्ट्रिक्शन को हटाने की ज़रूरत थी। अगर FERA FERA में क्या होता था? FERA में रेस्ट्रिक्शन लगाई जाती थी foreign exchange पर या फिर foreign investment पे, तो इस रेस्ट्रिक्शन को हटाना बहुत ज़रूरी हो गया था। इसीलिए इसकी जगह पे क्या लाया गया था? Foreign exchange मैनेजमेंट बिल, यानी कि foreign exchange मैनेजमेंट एक्ट जो भी कहिए, जो कि इंडियन गवर्नमेंट उस टाइम पे ड्राफ्ट की थी FERA को हटाने के लिए, जिससे कि इंडियन इकोनॉमी और ग्रो कर सके। तो FERA को रिपील किया गया था FEMA के थ्रू कब? 1998 में। और किनकी सरकार थी तब? अटल बिहारी वाजपेयी जी की गवर्नमेंट थी, जिससे कि जो रेस्ट्रिक्शन थी FERA में उसे रिलैक्स किया जाए। ओके, FEMA में इतनी रेस्ट्रिक्शन नहीं थी। तो हम नेक्स्ट क्लास में FEMA को देखेंगे। ओके, आई होप आपको ये क्लास पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक शेयर करना और कमेंट करना। Thank you for watching this class.